नमस्कार दोस्तों, Main Rajasthan Bol Raha Hoon. कल आपने राजपुताने से राजस्थान बनने की कहानी सुनी। आज सुनिए आजादी के बाद लोगों ने पहली बार वोट डाले तो कैसा था वो दौर। शब्द हैं वरिष्ठ पत्रकार राजेंद्र बोड़ा के। पहली विधानसभा के चुनाव रियासती राजपुताने से राजस्थान के बनने का पहला कदम था। आजादी का पहला एहसास था, मगर यह आसान नहीं था। जनतांत्रिक निर्वाचन कराने का प्रशासन तंत्र को कोई अनुभव नहीं था। दूसरी तरफ सामंती ताकतों का बाहुबल अनेक जगह स्वतंत्र और निष्पक्ष मतदान को धता बता रहा था। इसके साथ ही सबसे बड़ी राजनीतिक ताकत कांग्रेस के प्रदेश संगठन के भीतर भयंकर अंतर्कलह थी। कहा जाए कि लोकतांत्रिक शासन के उदयकाल में राजनीति ने जिस प्रकार का रूप लिया, उसकी छाया अब तक बनी हुई है तो आश्चर्य नहीं होगा। रियासतों के विलय से ही मैं विधिवत राजस्थान तो बन गया, किंतु उन्नीस सौ बावन के पहले आम चुनाव में अजमेर मेरवाड़ा मेरा हिस्सा नहीं था। वो अलग राज्य था जिसकी अपनी तीस सदस्यों वाली विधानसभा के लिए अलग से चुनाव हुए। वहां पहली जनतांत्रिक तरीके से निर्वाचित सरकार भी बनी। राज्य पुनर्गठन समिति की सिफारिश के अनुसार एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को अजमेर मेरवाड़ा का विलय हो जाने से राजस्थान राज्य विधानसभा के सदस्यों की संख्या बढ़कर एक सौ नब्बे हो गई। लेकिन उन्नीस सौ सत्तानवे के दूसरे आम चुनावों में विधानसभा सीटों के पुनर्सीमांकन के बाद ये संख्या घटकर एक सौ छिहत्तर रह गई। उन्नीस सौ बासठ के चुनाव में सीटों की संख्या तो वही रही, मगर द्विसदस्यीय सीटों की व्यवस्था जिसके तहत कुछ सीटों पर दो सदस्य चुने जाते थे, वो समाप्त कर दी गई। फिर उन्नीस सौ सड़सठ के चुनाव में पुनर्सीमांकन के बाद सीटों की संख्या बढ़कर एक सौ चौरासी हो गई। राज्य विधानसभा के सीटों की संख्या उन्नीस सौ सतहत्तर के चुनावों में नए पुनर्सीमांकन के बाद दो सौ हो गई, जो चार दशकों बाद भी अब तक जारी है, क्योंकि संसद द्वारा संवैधानिक संशोधन के जरिए दो हज़ार छब्बीस तक नए पुनर्सीमांकन पर रोक लगाई हुई है। जब प्रशासन पहली बार लोकतांत्रिक चुनाव करा रहा था, तब रियासतों के एकीकरण से बने राजस्थान की आबादी में पुरुष साक्षरता दर अट्ठाईस प्रतिशत से थोड़ी कम थी और महिला साक्षरता दर तो साढ़े चौदह प्रतिशत ही थी। आवागमन के साधनों का भी टोटा था। उनके लिए उन्नीस सौ बावन के पहले चुनावों के वास्ते मतदान एक-एक दिन के अंतराल से चार से चौबीस जनवरी तक चला। आज ये जानकर आश्चर्य हो सकता है कि इस चुनाव में मतगणना अठारह जनवरी से शुरू होकर पंद्रह फरवरी तक चलती रही और परिणाम आते रहे। वर्ष उन्नीस सौ के विधानसभा चुनावों में सात दिन तक मतदान चला। अब तो दो दिनों में मतदान पूरा हो जाता है और परिणाम एक दिन में घोषित हो जाते हैं। अंग्रेजी राज्य के अंतिम काल में रियासती राजपुताने से लोकतांत्रिक राजस्थान के बदलाव को रोकने के तत्कालीन नरेशों ने खूब प्रयास किए, लेकिन उनके सारे प्रयास विफल रहे। संविधान द्वारा लागू नई गणतांत्रिक व्यवस्था में जब पहली बार चुनाव हुए, तब वे भी अपने वर्चस्व बनाए रखने के लिए चुनावी समर में कूदे। आमजन के नरों में श्रेष्ठ राजा के रूढ़िवादी संस्कारों और उनके समर्थकों के बाहुबल को उस चुनाव ने देखा। अपने अस्तित्व की रक्षा के लिए वे अपने महलों से बाहर आए। उन्होंने ये कहकर वोट मांगे कि मैं आपसे दूर नहीं हूं, तो उसका असर अनेक सीटों के परिणामों पर भी नजर आया और लोकतंत्र ने उन्हें सामान्य जन के बराबर लाकर खड़ा कर ही दिया। लेकिन इन परिणामों ने लोकतांत्रिक राजनीति पर दूरगामी असर डाला। राजे महाराजों की जीत का असर क्या हुआ, सुनिए कल तीसरे भाग में।